नमस्कार दोस्तों, online learning steno चैनल में आप सभी का स्वागत है। सौ शब्द प्रति मिनट की गति से संपादकीय dictation स्टार्ट। देश में कोरोना संक्रमितों की संख्या में लगातार कमी आना राहत की बात है। संक्रमण से मौतों के मामले भी अब न्यून हैं। अगर कुछ एक राज्यों को छोड़ दें तो शेष भारत में जनजीवन सामान्य हो चला है। ऐसा बचाव संबंधी उपायों और प्रतिबंधों के कारण संभव हो पाया। इसमें ज़्यादा बड़ी भूमिका टीकाकरण की रही है। पिछले 11 महीनों में 70 करोड़ से ज़्यादा लोगों को टीके पहली खुराक दे दी गई। दोनों खुराक लेने वालों का आंकड़ा भी 40 करोड़ के पार है। जाहिर है, अगर टीकाकरण अभियान गति ना पकड़ता तो महामारी पर काबू पाना आसान नहीं था। हालांकि खतरा अभी टला नहीं है, पर तसल्ली की बात यह है कि जिस तीसरी लहर की आशंका जताई जाती रही थी, उससे फिलहाल बचाव हो गया। इसलिए अब भी बचाव संबंधी उपायों का पूरी तरह से पालन करते हुए सतर्कता के साथ रहने और टीकाकरण की ज़रूरत बनी हुई है। टीकाकरण की रफ्तार बढ़ाना इसलिए भी ज़रूरी है कि जल्द से जल्द लोगों को संक्रमण से बचाव का सुरक्षा कवच मुहैया कराया जा सके। इसमें संदेह नहीं कि टीका महामारी से बचाव का बड़ा हथियार साबित हुआ है। टीका लगवा चुके लोगों को अगर संक्रमण हो भी रहा है तो वे गंभीर स्थिति में जाने से बच जाते हैं, लेकिन जिन लोगों ने टीका नहीं लगवाया है उनके संक्रमित होने का जोखिम कहीं ज़्यादा है। अब देश के ज़्यादातर हिस्सों में जनजीवन पहले की तरह सामान्य हो चुका है और हर जगह भीड़ बढ़ने लगी है।
इसलिए खतरा बना हुआ है। सात राज्यों राजस्थान, मध्य प्रदेश, बिहार, पंजाब, हरियाणा, झारखंड और छत्तीसगढ़ में करीब साढ़े पाँच करोड़ लोगों ने पहली खुराक भी नहीं लगवाई। जयपुर, भोपाल, पटना, जालंधर, करनाल, रांची और रायपुर जैसे शहरों में तैंतीस लाख लोगों ने अभी तक टीका नहीं लगवाया। अकेले पटना में ऐसे लोगों का आंकड़ा ग्यारह लाख है। लोग अब भी टीका लगवाने से कतरा रहे हैं। उन्हें लग रहा है कि महामारी चली गई है और अब टीके की ज़रूरत नहीं, पर ऐसा सोचना खतरे को न्योता देना है। इतना ही नहीं, जिन लोगों ने पहली खुराक ले ली वे दूसरी खुराक लगवाने से बच रहे हैं। सत्रह राज्यों में दस करोड़ चौंतीस लाख लोगों ने दूसरी खुराक नहीं लगवाई, जबकि विशेषज्ञ चेताते रहे हैं कि नियत समय पर दूसरी खुराक लगवाना जरूरी है, तभी दोनों खुराक मिलकर पूरी तरह से प्रतिरोधक क्षमता बनाती हैं। अभी तक टीकाकरण में बड़ी दिक्कत टीकों की उपलब्धता को लेकर बनी हुई थी। हालांकि टीकों की कमी अब थोड़ी तो दूर हुई है, लेकिन समस्याएं स्थानीय स्तर पर ज़्यादा हैं। राज्यों में टीकाकरण केंद्र अब भी लोगों की पहुंच से बाहर हैं। इसीलिए अब केंद्र सरकार ने राज्यों से छोटी-छोटी योजनाएं बनाकर टीकाकरण तेज करने को कहा है। ओडिशा में तिरपन स्कूली छात्राओं और चिकित्सा विज्ञान के बाईस छात्र संक्रमित मिले हैं। इसी तरह के मामले राजस्थान में आए हैं, यानी खतरा बना हुआ है। इसलिए राज्यों को अब अपने हिसाब से स्थानीय स्तर पर रणनीति बनाने की ज़रूरत है। घर घर टीकाकरण का काम इस दिशा में बड़ी भूमिका निभा सकता है। कार्यालयों में टीकाकरण का इंतजाम करवाकर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसके दायरे में लाया जा सकता है।
अगर टीकाकरण में हम पिछड़ गए तो फिर से महामारी का हमला होते देर नहीं लगने वाली। उत्तर प्रदेश पुलिस के इन दिनों होश उड़े हुए हैं, जब प्रशासन को पता चला कि प्रदेश के कुल सवा दो सौ पेशेवर अपराधियों में से सैंतालीस लापता हैं और उनमें से सोलह भूमिगत हो गए हैं, तो उनकी तलाश के लिए आनन फानन में पैंतीस टीमें गठित कर दी गई। यह सारी कवायद प्रधानमंत्री की सुरक्षा के मद्देनज़र की जा रही है। वे जेवर में अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का भूमि पूजन करने जाने वाले हैं। इसी क्रम में जब उत्तर प्रदेश पुलिस ने सुरक्षा इंतजाम को ध्यान में रखते हुए पेशेवर अपराधियों के बारे में जानकारी जुटानी शुरू की तो 16 अपराधी लापता पाए गए। पेशेवर अपराधी यानी जिन्हें पुलिस हिस्ट्री शीटर कहती है, उन पर हत्या जैसे अनेक संगीन अपराधों के मामले दर्ज होते हैं। ऐसे अपराधियों पर पुलिस लगातार नज़र रखती है। कईयों को वह दिन और समय तक करने थाने में हाजिरी देने को कहती है। उनके फ़ोन आदि के ज़रिए उनकी गतिविधियों की जानकारी ली जाती है। फिर भी उनमें से अगर 16 अपराधी भूमिगत हैं, उनके बारे में किसी प्रकार का कोई सुराग नहीं मिल पा रहा तो स्वाभाविक ही पुलिस के लिए चिंता की बात है। इस तरह अपराधी तभी गायब होते हैं जब उनके दिमाग में कोई बड़ी घटना अंजाम देने की योजना पल रही होती है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अनेक मौकों पर दोहरा चुके हैं कि प्रदेश में अपराधियों की कोई जगह नहीं है। अपराधियों पर नकेल कसने के लिए उन्होंने पुलिस को मुक्त हस्त भी कर रखा है, जिसका नतीजा है कि विभिन्न मुठभेड़ों में अनेक कुख्यात अपराधी मारे जा चुके हैं।
इसी को देखते हुए पिछले दिनों जब केंद्रीय गृह मंत्री उत्तर प्रदेश के दौरे पर गए तो उन्होंने योगी सरकार की तारीफ करते हुए कहा था कि अब उत्तर प्रदेश में दूर-दूर तक अपराधी ढूंढे नहीं मिलते। हालांकि तब विपक्षी दलों ने अनेक घटनाओं का हवाला देते हुए केंद्रीय गृह मंत्री के उस बयान पर टिप्पणियां की थी। स्टॉप। फ्रेंड्स, PDF का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप से जुड़कर भी वीडियो के डेली dictation और PDF फाइल पा सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को करें सब्सक्राइब और वीडियो को करें लाइक। धन्यवाद। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में।